Hello dear students, welcome to channel iPaper classes. तो कैसे हो आप सभी लोग? फिर से दोस्तों आपका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल iPaper Classes में। तो चलिए दोस्तों सेशन को हम कंटिन्यू करते हैं। जैसे कि मैंने आप सभी लोगों को दोस्तों पहले ही क्लास में, यानी कि जो आपकी स्टूडेंट्स पहली क्लास हुई थी उसमें मैंने आपको मोस्टली जितने आपके स्क्वायर से रिलेटेड आपके क्वेश्चन थे, ठीक है भाई, उनको हम square root, sorry square root से रिलेटेड जो आपके क्वेश्चन होते हैं स्टूडेंट्स, मैंने आपको उसमें बताया, एक कॉन्सेप्ट उसमें बताया था। आज दोस्तों सेकंड कॉन्सेप्ट चल रहे हैं, ठीक है भाई। आज आपकी दोस्तों क्लास होने वाली है वो आपकी दोस्तों होगी सेकंड क्लास, ठीक है। साथ ही में दोस्तों मैं आपसे करा रहा हूं कौन से आपके फंडामेंटल, अर्थमेटिकल एंड अलजेब्रा के मैथ्स के क्वेश्चन, ठीक है, विद आपके स्टूडेंट्स विद एग्जाम्पल के बिहाफ पे मैं आपको पूरी तरीके से समझाने की पूरी पूरी कोशिश कर रहा हूं। तो चलिए दोस्तों सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं। और स्टार्ट करने से पहले जितने भी students army ordnance corps material assistant की तैयारी कर रहे हैं तो वो हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। आपके लिए दोस्तों हम प्रोवाइड कराने की पूरी कोशिश करेंगे और कर भी रहे हैं, ठीक है ना, मैथ्स की, जीके की और आपकी दोस्तों रीजनिंग की क्लास, ठीक है ना। तो अभी हमने लास्ट क्लास जो हुई थी वो मैथ्स की फर्स्ट वाली क्लास हुई थी, जिसमें मैंने आपको बताया था इसी का जो आपका दोस्तों फंडामेंटल अर्थमेटिकल अलजेब्रा वाला जो चैप्टर है, इसके मैंने कुछ कॉन्सेप्ट बताए थे। और आज दोस्तों आप आगे चलते हैं और आगे दोस्तों हम समझेंगे यानी कि सेकंड तरीके के कॉन्सेप्ट किस तरीके के आपके क्वेश्चन हो सकते हैं, ठीक है। वो हो गया आपके दोस्तों इस इन, जो आपके फॉर्मूले लिखे हुए हैं अलजेब्रा के, इनके भी आप पे। तो ये सेशन किस तरीके का लगेगा आप सभी लोग मुझे बताएंगे कि सर अच्छा लगा, जिस तरीके का भी लगा, ठीक है। बाकी दोस्तों कोई अदर क्वेरीज हो तो कमेंट्स कर देना। बाकी दोस्तों आपकी क्वेरीज मेरे पास में सारी आ चुकी हैं, तो मैं सोच रहा हूँ कि उनको एक ही क्लास में डिस्कस कर लिया जाए। आपकी एडमिट कार्ड से रिलेटेड, ठीक है, आपके स्टूडेंट्स किसके एडमिट कार्ड से रिलेटेड, एग्जाम डेट से रिलेटेड, और बाकी कुछ स्टूडेंट्स कह रहे थे कि सर मेरे जो ना इस मतलब हाई स्कूल में मार्क्स इतने हैं या फिर ग्रेजुएशन में मार्क्स इतने हैं, क्या मेरा एडमिट कार्ड आएगा कि नहीं आएगा, ये सब कुछ स्टूडेंट्स, ठीक है ना। कोई कह रहा है कि ग्यारह दिसंबर में इसकी एग्जाम डेट है, भाई मेरे को तो कंफर्म है नहीं, ठीक है ना। बाकी आप किसी से भी सुनते रहो वो मेरे को मतलब नहीं है उससे, ठीक है। मैं आपको बता दूं सीधा सीधा, ठीक है, क्योंकि ऑफिशियल जो जानकारी होगी वो आपको ऑफिशियल ही वेबसाइट पर मिलेगी, Army Ordnance Corps की वेबसाइट पे, ठीक है। जो अगर आएगी तो स्टूडेंट्स हम कोशिश करेंगे सबसे पहले आपको बताने की, ठीक है ना भाई। तो चलिए दोस्तों सेशन को स्टार्ट करते हैं और आपकी स्क्रीन पर पार्ट टू आपकी क्लास आज है दोस्तों। पहली क्लास करा चुका हूँ लास्ट टाइम वाली, ठीक है ना, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। मैंने आपसे कहा था कि आप ये सारे के फॉर्मूले जो हैं आपके दोस्तों आपने रीड आउट कर रखे होंगे आपने अपनी प्रीवियस क्लास में, एज अ लाइक कौन सी क्लास आपकी सिक्स सेवन एट नाइन टेन, तो वहाँ पे आपने इसको बहुत अच्छे तरीके से लर्न भी किया होगा और रीड आउट करके आपने बहुत अच्छे तरीके से इनको याद भी किया होगा। तो उन्हीं के बिहाफ पे जो आज आपके क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, सबसे पहले मैं आपको बता दूं स्टूडेंट्स मोस्ट इंपोर्टेंट जो आपके फॉर्मूले होंगे, ठीक है, A square minus B square, ठीक है ना। मैं इसको एक, एक मैं, आ, निमोनिक नेम दे देता हूँ रामबान करके, ठीक है ना, रामबान करके क्यों दे देता हूँ, क्योंकि स्टूडेंट्स इसमें बहुत खतरा होता है। कैसे होता है देखना जरा, इसको हर स्टूडेंट्स याद भी नहीं कर पाता, पता नहीं क्यों नहीं याद कर पाता, वो मेरे को कंफर्म नहीं है, ठीक है। तो A square minus B square का जो फॉर्मूला जब आप इसको एक्सपेंड करोगे तो स्टूडेंट्स ये इस तरीके के फॉर्मेट में आएगा, ठीक है, A plus B A minus B. कहने का मतलब मेरा ये, अगर दोस्तों देखना चाहोगे कि ए की जगह आप चार रख दो और बी की जगह आप कितना रख दो, दो रख दो, चलो कोई बात नहीं। तो आप जब इसको लिख रहे होंगे तो इस तरीके से लिखेंगे चार प्लस दो और चार माइनस दो। मैं इसकी वैल्यू बताऊंगा इक्वल ही आएगी, ठीक है ना, जो मैं आपको प्रूव कराने की कोशिश कर रहा हूँ। चार का स्क्वायर सोलह होता है और दो का स्क्वायर चार होता है, इसका मतलब होता है बारह, ठीक है, क्योंकि सोलह में से चार गए बारह, आप सभी लोगों को क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। तो ये फॉर्मूला जो है ना, जिस तरीके से आप देखेगा छह गुना चार में से दो गए दो, तो ठीक है ना, ये भी कितना आ गया बारह। तो कुल मिला के दोस्तों आपका इक्वल फॉर्मेट में आपका फॉर्मूला किस तरीके से आपको तैयार करना आप सभी लोगों को क्लियर हो चुका होगा, और ये इस तरीके से हमें एक्सपेंड करना होता है, ठीक है। ये आपका एल्जेब्रिक फॉर्मूला है, ठीक है ना, इसका कोई ऐसा नहीं कि कहाँ से आया कैसे आया, ये नहीं, बस ये केवल एक आपके फॉर्मेट है जो आपको प्रोवाइड कराए गए हैं, ठीक है। तो आपकी स्क्रीन पर दोस्तों A square minus B square वाला फॉर्मूला आप किस तरीके से तैयार करोगे, ये हो गया आपका। एंड then must है आपका स्टूडेंट्स, मैं आपको बताने जो जा रहा हूं आपका कौन सा फॉर्मूला, कभी भी आप आपके एग्जाम में दोस्तों A square A minus B का होल स्क्वायर का फॉर्मूला आप जानते होंगे कितना होता था, A square plus sorry B square sorry minus क्या आएगा, ठीक है, माइनस के टू ए बी, ठीक है। यहां तक तो आप सभी लोगों को पता है कि सर इसका ये फॉर्मूला होता है, हमें ये पता है, ठीक है ना। अगर मैं स्टूडेंट इसमें एक ट्रिक और लगा दो छोटी सी, जरा देखना, छोटी सी हम दोस्तों इसमें एक आइडिया ऐड ऐड कर दें। अगर मैं इसमें दो ए बी जोड़ दूं और दो ए बी घटा दूं, क्या कोई फर्क पड़ेगा? आप कहोगे सर ऐसा क्यों कर रहे हो, ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं, जरा एक हम एक फॉर्मूला नया अडॉप्ट करने जा रहे हैं, जरा देखना, A square plus B square, ठीक है भाई, A square plus B square, ठीक है ना, माइनस के टू ए बी और माइनस के टू ए बी, ये कितना हो गया दोस्तों, माइनस के फोर ए बी, ठीक है, प्लस के टू ए बी हमारा अलग लिखा गया, कोई दिक्कत यहाँ तक मेरे हिसाब से नहीं हो रही होगी। तो A square plus B square plus के टू ए बी, ये कितना हो गया स्टूडेंट्स आपका ए प्लस बी का होल स्क्वायर, अब माइनस के फोर ए बी ऐसे का ऐसे आ गया, तो ये हो गया दोस्तों आपका ए माइनस बी का whole square is equal to, ठीक है। तो ये भी आपका फॉर्मूला बन सकता है। तो इसमें दोस्तों आपको रिलेट करके काफी सारे फॉर्मूले आप जो है ना ड्राइव कर सकते हो, अच्छे तरीके से ड्राइव कर सकते हो, बहुत एकदम वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है ना। तो A square minus B sorry A minus B का होल स्क्वायर का फॉर्मूला आपका ये भी हो सकता है, और आपका स्टूडेंट्स कौन सा ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला जो मैं ये वाला, ठीक है, हम जो ड्राइव कर चुके हैं, ठीक है। वैसे आपका ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला ये ही होता है यहाँ तक, ठीक है, ये तो क्लियर है ना, आप सभी लोगों को पता ही है। तो आप इसमें जो ना ऐड भी कर सकते हो, सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है ना। अगर मैं चार में चार और जोड़ दूं और चार घटा दूं तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि मैथ्स एक चीज ही ऐसी है, ठीक है। अगर समझ रहे हो ना, चार से चार कट जाएगा जब भी इसकी वैल्यू चार ही रहेगी।
तो क्लियर हो गया यहाँ तक। बट अगर हमें किसी एक ऐड करने से या सब्ट्रैक्ट करने से कोई एक अगर आपका क्वेश्चन इजी हो जा रहा है, क्योंकि हम जो जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वो होता है दोस्तों आपका कंपटीशन, इसमें होता है आपका टाइम सेविंग। मोस्टली आपको मैं बता दूं तो टाइम सेविंग के लिए हम स्टूडेंट्स हमें जो है ना थोड़ा सा आइडियाज जो है ना अपने एक स्मार्ट वर्क करना पड़ता है। स्मार्ट वर्क करने के लिए हमें टाइम सेविंग बहुत ज़्यादा करना पड़ता है, क्योंकि आपके एग्जाम में टाइम मिलता है एक घंटा और आपको करने होते हैं सौ क्वेश्चन। तो उसके भी आप मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो चलिए आपकी स्क्रीन पर सबसे पहला क्वेश्चन है द सिंप्लीफिकेशन ऑफ ये वाला क्वेश्चन है, तो आपको उसको सोल्व आउट करके दिखाना है, ठीक है भाई। तो देखिएगा आप सभी लोग अगर नहीं लिए हो तो मतलब सॉरी क्लास नहीं देखें तो एक बार रिवाइज कर लेना, ठीक है, क्योंकि मैं इरेज कर देता हूँ क्योंकि स्पेस नहीं होता है। सिंप्लीफिकेशन का आपका ये क्वेश्चन है सॉरी, और आपको ये करके बताना है, ठीक है। ये आपको दोस्तों आपको देखने में एकदम ऐसा लगेगा एकदम बहुत ज़्यादा एकदम कितना बड़ा क्वेश्चन दे दिया और आपको लगेगा कम से कम ये मेरा बहुत टाइम पी जाएगा, देख रहे हो ना, बट ये बहुत ईजी है अगर आप थोड़े से एक अच्छे अप्रोच के साथ में जाओगे, ठीक है ना। ये देखिएगा zero point zero six, zero point zero six, zero point zero six कितने टाइम्स रिपीट हो रहा है, three times, one two three, and then same यही हो रहा है। तो मेरे को क्या लग रहा है कि ये जीरो पॉइंट जीरो सिक्स की पावर थ्री नहीं लिख सकता मैं इसको, भाई इन्होंने एक्सपेंड करके लिख रखा है, मैंने इसको इस तरीके से लिख दिया, कोई दिक्कत तो नहीं है यहाँ पे, नहीं होने की मेरे हिसाब से, ठीक है ना। तो ये हो गया सेम यहाँ पे। बाकी नीचे देखिएगा जीरो पॉइंट जीरो सिक्स कितने टाइम, टू टाइम्स, ये भी टू टाइम्स, बिल्कुल क्लियर है। जीरो पॉइंट जीरो सिक्स कितने टाइम्स हो गया, टू टाइम्स, ये वाला हो गया आपका। एंड then zero point zero five आपका भी टू टाइम्स हो गया। एंड then आपका दे रखा है स्टूडेंट्स ये कौन सा, zero point zero six and zero point zero five, zero point zero six and zero point zero five. ये मैटर क्या चल रहा है, आप कहोगे कि सर ये मैटर क्या है, मैं आपको बताने जा रहा हूं, जरा ध्यान देना। ये तो हमने क्वेश्चन को अपने एक छोटे फॉर्मेट में शॉर्ट टर्म में लेके करने लेके आए हैं, जिससे आपको फॉर्मूला पता लगे। अब ये जो फॉर्मूला बन गया भाई ए की पावर थ्री माइनस की बी की पावर थ्री, फॉर्मूला होता क्या है, ए की पावर थ्री माइनस की बी की पावर थ्री का फॉर्मूला होता है स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूं ए माइनस बी, यहां तक कोई दिक्कत नहीं हुई होगी। फिर जब एक्सपेंड करोगे तो A square plus B square plus के ए बी, ठीक है, यहां तक मेरे हिसाब से आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई होगी क्योंकि आपका ये फॉर्मूला ही है, मैं आपको दिखा देता हूं, ठीक है, ये रहा, ठीक है भाई। तो यहां पर देखिएगा आप सभी लोग स्टूडेंट्स, ये आपके एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं क्योंकि आपके एग्जाम में आते भी हैं और बहुत ही एकदम आ, सोच लीजिए कि मैं डीपली वे में जाके आपको समझाने की पूरी पूरी कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। तो आप क्या करोगे स्टूडेंट्स, यहाँ पे ए की पावर थ्री यहाँ पे दे रखा है, ए की पावर थ्री सॉरी बी की पावर थ्री यहाँ पे दे रखा है माइनस के। इस फॉर्मूले को जब आप एक्सपेंड करो तो कितना होगा, zero point zero sorry six की पावर सॉरी अरे यार ए माइनस बी लिखना है ना, मेरे को बार बार यही याद आ रहा है, ये लिखना है, ठीक है ना। तो zero point zero six minus के जीरो पॉइंट जीरो फाइव, ठीक है, ये हो जाएगा ए माइनस बी। और बाकी आपका ये स्टूडेंट्स ये लिख दोगे आपका पूरा का पूरा कंप्लीट। तो कंप्लीट जब आप लिख रहे होंगे तो ये क्या होगा, जीरो पॉइंट जीरो सिक्स का होल स्क्वायर plus zero point zero five का होल सॉरी फाइव का होल स्क्वायर, ठीक है, and then zero point zero six and then zero point zero five, ठीक है। ये टर्म्स आपकी जो भी हैं, तो ये आपका स्टूडेंट्स आ चुका है completely A square B square plus के ए बी, और ये आपका तो स्टूडेंट्स क्या था ए माइनस बी। क्लियर है क्या? ये ये जो फॉर्मूला मैंने एक्सपेंड कर दिया इस वाले फॉर्मेट में आपकी कौन सी न्यूमरेटर वाला जो आपका है स्टूडेंट्स। अब डिनोमिनेटर की बात कर लें तो इसके अपॉन में आ जाएगा कंप्लीटली। जब आप इसको ऐसे as it is as it is उतार दोगे तो ये बिल्कुल एज इट इज आ जाएगा। और ये बिल्कुल आप देख नहीं पा रहे हो क्या, ये जो टर्म लिखी हुई है सारी की सारी हमारी यही तो है, तो ये कैंसिल आउट होगी भाई। ये जब आपकी कैंसिल आउट होगी तो आपका बचा क्या, ए माइनस बी ही तो बचा। तो मैं आपको जो बताने जा रहा हूँ स्टूडेंट, जरा ध्यान देना, 0.06 में से 0.05 गए तो 0.01 ही बचेगा। कुल मिला के इसका आंसर सबसे पहले सी आ चुका है। कभी भी आपके दोस्तों <clears throat> एग्जाम में इस तरीके का क्वेश्चन आएगा तो आप क्या कर रहे होंगे, ए की क्यूब माइनस बी की क्यूब को जब एक्सपेंड करोगे तो आप क्या कर लोगे, A square sorry A minus B, ठीक है, ए माइनस बी इस तरीके से तो होता है। बाकी दोस्तों आपके जो नीचे लिखी हुई टर्म है ना, ये बिल्कुल यही है जो आपके यहाँ पे लिखोगे, ठीक है ना, ये वाली पूरी टर्म है। तो मैं इसको है ना एक ओरली काट दूंगा इस तरीके से, तो खत्म हो गया क्वेश्चन। 0.06 में से 0.05 गए तो 1 ही आ जाएगा इसका आंसर, ठीक है। ये एक्सपेंड करने के लिए मैंने इसलिए बताया क्योंकि आपको एक बार क्लियरली समझ में आ जाए, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, ऑन द सिंप्लीफिकेशन ऑफ इस क्वेश्चन को सोल्व आउट करो, इसका रिजल्ट बताओ, ठीक है। बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है, जरा ध्यान देना। फिर ये ए मान लूंगा मैं, इसको बी मान लूंगा, ठीक है ना। A square minus B square क्या था फॉर्मूला सर, आपने बताया था two point six four four plus के टू पॉइंट थ्री फाइव सिक्स, यानी कि सर एक बार तो इसको हम ऐड कर देंगे और एक बार इसको हम क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ठीक है ना। 2.644, कोई डिजिट अगर गलत उतर जाए तो उसमें थोड़ा सा एक हो सकता है बाई मिस्टेक, बट आपके लिए एकदम अच्छे तरीके से जो भी हम समझ रहे हो ना, ठीक है ना। A plus B A minus B upon में दोस्तों जो आपका लिखा हुआ है वो हम ऐसे का एज इट इज उतार देंगे, ठीक है भाई, बिल्कुल क्लियर है यहाँ तक तो, ठीक है ना। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी मेरे हिसाब से। इनको आप ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा और इनको आप जब सब्ट्रैक्ट करोगे तो कितना हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा दोस्तों आपका दो दो चार मेरे हिसाब से, छः चार दस, पाँच चार चार नौ दस, तीन छः नौ दस, दो दो चार एक पाँच, ये तो पाँच आ रहा है पूरा, ठीक है। ये मल्टीप्लीकेशन की फॉर्म में तो ये क्या जाएगा दोस्तों आपका, जब आप इसमें से इसे घटाओगे तो एट आ गया, ठीक है ना। हम्म, और ये आगे क्या आ गया दोस्तों आपका, सॉरी ये भी एट ही आएगा। और मेरे हिसाब से फिर यहाँ पे कितना हो रहा होगा, पाँच चार, सॉरी ठीक है छः, हम्म, दो आएगा, बिल्कुल ठीक है ना। यहाँ पे पाँच हो जाएगा ना क्योंकि कैरी इधर आ जाएगा ना। तो इस हिसाब से दोस्तों आपका आ जाएगा zero point zero two two eight और ये आ गया दोस्तों आपका नीचे वाला 288, तो कैंसिल आउट हो गया, कुल मिला के इसका आंसर आ गया पाँच। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं हो रही। तो मैं जो बताने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि मैं आपके सामने सिंप्लीफिकेशन कर रहा हूँ, तो मेरा एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि मैं आपको क्लियरली एक डाउट को क्लियर करता चलूँ, ठीक है। तो सात में से तीन गए चार नहीं आ रहा क्या, सात में से तीन गए चार नहीं आ रहा क्या, जो मैं आपको यूनिक जो बताने जा रहा हूँ, देखना जरा इसकी यूनिकनेस क्वेश्चन की, ये बहुत ईजी होते हैं।
एक सेकंड के क्वेश्चन है, वो आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है कि आप किस तरीके से करते हो। सात में से तीन गए चार, ए माइनस बी वाला तो फैक्टर आपका खत्म ही हो गया ना, तो बचा क्या, ए प्लस बी वाला ही तो बचा, ए प्लस बी इन दोनों को जोड़ दो, तीन और तीन छह और एक सात। अब देखना चाह रहा सात तीन दस, छह तीन नौ दस, पाँच पाँच दस और ठीक है, हम्म, छः तीन और एक दस, पाँच पाँच दस, चार चार आठ और एक नौ, तो तीन और तीन छः, छः पॉइंट इक्यानवे। कहानी खत्म हो गई इस क्वेश्चन की। बताओ कोई दिक्कत था हो तो? हाँ भाई ठीक है, बस आपको ऐड और सब मतलब कैलकुलेशन करना आना चाहिए बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। इसलिए मैंने कल लास्ट वाली क्लास में भी कहा था कि आप स्क्वायर याद कर लेना अच्छे तरीके से, कम से कम तीस तक। बाकी दोस्तों उनके लिए अलग अलग ट्रिक है, जो क्लास आएंगे मैं आपको बता दूंगा किस दिन बताऊंगा, ठीक है ना। आपके ऑन the way चल रही है सारी क्लासेस एक शेड्यूल के हिसाब से, ठीक है ना। सबसे पहले मैं आपको अलजेब्रा कराऊंगा, उसमें सिंप्लीफिकेशन, ठीक है, आपके डेसिमल हो जाएगा स्टूडेंट्स, ठीक है, और <clears throat> fraction हो जाएगा, ठीक है, एलसीएम एचसीएफ हो जाएगा, ठीक है, और बाकी दोस्तों उसके बाद में जो भी आपके चैप्टर आ रहे होंगे धीरे धीरे उसी के हिसाब से हम चलते रहेंगे, ठीक है। तो देखिएगा स्टूडेंट्स आपकी स्क्रीन पर इस क्वेश्चन को हम करने जा रहे हैं, A square minus B square, आपका formula A plus B A minus B, तो ए माइनस बी से तो ए माइनस बी कट गया, ए प्लस बी बचा तो zero point zero four, zero point zero four option number D and then इस क्वेश्चन, ठीक है ना। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर एक अच्छा क्वेश्चन आपके नंबर सिस्टम से रिलेटेड है, नंबर सिस्टम से रिलेटेड है, और मैंने जो ये आपके लिए सेट है ना दोस्तों आपका, मैं जहां पे लगता है कि यहाँ पे आप कॉन्सेप्ट आपको बताना बहुत जरूरी है, बताया जाएगा बिल्कुल। अगर लग रहा है कि यहाँ पे ट्रिक कोई लग सकती है तो वो भी आपको बताई जाएगी बिल्कुल, ठीक है ना। बट आपका एक औचित्य बनता है, वो आपका औचित्य ये बनता है कि जो लाइक है ना वो भी दोस्तों आज आपकी क्लास के कितने होने चाहिए, पचास ही होने चाहिए, ठीक है। तो देखिएगा three fifth of the square of a certain number is one two six point fifteen, what is the number, ठीक है। मैंने आपसे दोस्तों लास्ट क्लास में पूछा था कि सबसे छोटी प्राइम नंबर्स कौन सी है, what is the least prime number, याद कर लेना टू है, ठीक है। आपके एग्जाम में हजारों बार क्वेश्चन आया हुआ है, और ये दोस्तों बेसिकली क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। Three fifth of the square of a certain number is one two six point fifteen, then what is the number. देखने का आ, क्या कह रहे हैं कि एक आ, हम मान लेते हैं कोई number, let the number will be, let the number will be, एक अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करता हूं, एक्स, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है दोस्तों, उसका स्क्वायर में, square of a certain number, तो सर्टेन नंबर एक्स का स्क्वायर का कितना, थ्री फिफ्थ, ठीक है, बिल्कुल एकदम अकॉर्डिंग टू एटीक्यू। क्या स्टूडेंट्स एटीक्यू हम बोले तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन जा रहे हैं, बाकी कुछ नहीं कर रहे हैं। वन टू सिक्स पॉइंट फिफ्टीन, यहाँ तो कोई दिक्कत, आपको बस एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी हो गया क्वेश्चन आपका। तो एक सौ छब्बीस पंद्रह अपॉन में थ्री आ जाएगा ना भाई। जब कहते हैं ना स्टूडेंट्स की क्या मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में वो रिवर्सिबल हो जाता है, तो हो गया भाई आपका। बाकी दोस्तों आपके जीरो आ जाएंगे दो, क्योंकि मैं देख पा रहा हूँ क्वेश्चन को किस तरीके से करना है, तो बिल्कुल आपका हो चुका है। और ये एक्स स्क्वायर है, ठीक है। आप इसको कैलकुलेशन कर लो, आपका क्वेश्चन बन चुका है, ठीक है भाई। कैसे कर रहे होंगे जरा देखिएगा।
पाँच से मेरे को लग रहा है क्योंकि यूनिट डिजिट पाँच से कट जाएगा दोस्तों, पाँच से कटेगा आपका बीस बार, ठीक है, बीस पंजे सौ, पाँच दूनी दस, और ये आपका दोस्तों आपका होगा कितना गया, पाँच दूनी दस, दो बचे पाँच पूरे पच्चीस, ठीक है जी बिल्कुल। और यहाँ पे क्या आ गया, पच्चीस और एक छब्बीस, पाँच दूनी दस, पाँच दिया पंद्रह, ठीक है बिल्कुल। अब तीन से काट देंगे, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, थ्री फोर जा ट्वेल्व, वन आ गया, ठीक है ना, फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो ये आपका दोस्तों आठ सौ इकतालीस बटे चार, आठ सौ इकतालीस बटे चार अंडर रूट में, क्यों अंडर रूट में, क्योंकि एक्स का स्क्वायर था, तो आठ सौ इकतालीस किसका होता है आपको पता ही होगा, किसका होता है स्टूडेंट्स, ये ये होता है आपका दोस्तों ट्वेंटी नाइन का, ट्वेंटी नाइन का स्क्वायर अपॉन में टू, और ये दोस्तों आपका, ओह अच्छा, इसको हमें कैंसिल आउट करना तो साढ़े चौदह लगभग, चौदह पॉइंट पाँच, क्लियर हो चुका है क्वेश्चन आपका, ठीक है। कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट जरूर कर देना। आगे देखिए दोस्तों द वैल्यू ऑफ इस क्वेश्चन की, इस क्वेश्चन का आपको वैल्यू आप फाउंड आउट करनी है। कैलकुलेशन के भी पे दोस्तों आपको स्क्वायर और क्यूब याद कर लेना, बार बार कह रहा हूँ, बार बार कह रहा हूँ, ठीक है ना, तो ये याद कर लेना आप सभी लोगों को, ठीक है। स्क्रीन पर क्वेश्चन है दोस्तों आपका तेरह सौ बहत्तर, इस तरीके का आपका क्वेश्चन दे रखा है, यानी कि डिवाइड है भाई, ठीक है ना। तो three and the cube of root is three one three seven two, ठीक है। एंड then आगे क्या दे रखा है स्टूडेंट इसमें, and one four five eight divided by three four three, cube root of three four three. अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको याद है तो तीन की पावर तीन कितना होता है, आपको पता हो सर सत्ताईस होता है, मैं पूछ रहा हूँ ओरली, ठीक है ना। ऐसे सात की पावर तीन कितना होता है, आप सर कहोगे कि सर तीन सौ तैंतालीस होता है, ठीक है ना। तो इसी तरीके से नौ की पावर तीन कितना होता है सर, सेवन टू नाइन। तो अब देखना जरा मैं इसको क्या करता हूँ, इसको थोड़ा सा मैं फैक्टर करो जिससे आपको पता लग जाए, क्योंकि तीन सौ तैंतालीस आपका दोस्तों एक हो सकता है कि कट रहे होंगे आपस में, ठीक है भाई, देखते हैं, चलिएगा। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स आपका आ जाएगा क्यूब रूट ऑफ थ्री तो चल ही रहा है, इसको छोड़ दीजिए, ठीक है। आ, ये दो चिक्का बारह, ठीक है, सेवन और वन, ठीक है ना, यहाँ तक तो ठीक है मेरे हिसाब से बिल्कुल। अगर मैं इसको एक करके बता रहा हूँ बस, आप सभी लोग इसे अलग कर सकते हैं, पर यहाँ मेरे को तो यहीं पे करना पड़ेगा ना, ठीक है। और ये दोस्तों छात्र छः तेरह और एक चौदह, तीन दूनी छः, तीन दूनी छः, छः, ठीक है। हम्म <clears throat> I think मेरे को गलत हो गया ये, बट कोई नहीं, आप सभी लोग करो। हम्म टू सिक्स ट्वेल्व, वन, टू एट जा सिक्सटीन, टू सिक्स ट्वेल्व, ठीक है। फिर मैं इसके करता हूँ तो ये कितना हो जाएगा, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, टू थ्री जा सिक्स, मेरे को लग गया ये क्वेश्चन, हो गया भाई, ठीक है। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जरा देखना। इसके तो फैक्टर आ चुके हैं स्टूडेंट्स, आपके आ चुके हैं कौन से वाले की जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, ये आ चुके हैं दोस्तों आपके कितने, कहाँ गया भाई, आप इधर ही आ जाओ, two multiply two multiply three four three, ठीक है। अब आगे वाले की बात कर लेते हैं थोड़ा सा, किसकी दोस्तों आपके कौन से वाले की, जो आपका नेक्स्ट लिखा हुआ है, मल्टीप्लाई में थ्री इंटू क्यूब रूट है ना भाई, cube root one four five eight, इसको मैं थोड़ा सा यहीं कर लेता हूँ, टू इंटू टू सेवन जा फोर्टीन, टू टू जा फोर, टू नाइन जा एटीन, सात सौ उनतीस हो गया भाई, two into seven two nine, ठीक है ना, क्यूब रूट है, कोई दिक्कत नहीं है, three cube root of three four three, यहाँ तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी मेरे हिसाब से। तो क्यूब रूट ऑफ चार, इसको मैं अलग कर लेता हूँ, इंटू क्यूब रूट ऑफ तीन सौ तैतालीस, ठीक है ना, एंड मल्टीप्लाई में cube root of two and multiply में cube root of seven two nine, सबको मैंने अलग अलग कर लिया। नीचे दोस्तों आपका ही था, क्योंकि मेरे को किससे ले किया, क्योंकि मेरे को ये क्या करना इस तरीके से करना था, यानी कि ये आपस में दोस्तों क्या हो रहा है कि कट रहे थे, इस वजह से किया है, ठीक है ना। तो ये क्लियर हो गया। और यहाँ पे दोस्तों आपका चार है और यहाँ पे दोस्तों आपका दो है, तो देख पा रहे हो ना, जब इसकी मल्टीप्लाई में आठ हो जाएगा तो ये कितना होगा दोस्तों आपका क्यूब रूट ऑफ एट, और इसका आंसर आएगा दोस्तों आपका दो, ठीक है ना। क्या क्यों आया दो, क्योंकि two into two into two, जब क्यूब रूट बाहर है तो दोस्तों तीन पेयर बनने, तो उसमें से एक सिंगल आपका दोस्तों टर्म बाहर आ जाती है। इस तरीके से दोस्तों आपका आ चुका है कितना, टू, बट इसमें टू नहीं आ रहा है, I think हमने कहीं गलत कर दिया है क्वेश्चन, ठीक है। हाँ भाई, हमने ये लग रहा है कि हमने कहीं से कहीं तक इसमें कुछ ना कुछ तो गड़बड़ जरूर की है। वन जीरो एट क्वेश्चन है आपका, ठीक है भाई, और इसमें हमने क्या कर दिया भाई, तीन सौ तैतालीस से क्यूब रूट आपका कट चुका था, क्यूब रूट ही तो है सारे कुछ, ठीक है भाई बिल्कुल। हम्म, दो दूनी चार दूनी आठ, सॉरी ये तो लिया ही नहीं हमने, गुना में नौ जरूर आएगा, क्यों आएगा, क्योंकि नौ निम इक्यासी ये लिख रहा, ठीक है ना, तो दो निमा अट्ठारह, कितना आ गया भाई आपका अट्ठारह, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, क्लियर हो गया। हाँ भाई देख लो एक बार जल्दी से जल्दी सभी के सभी, इसको मैं हल्का सा छोटा कर देता हूँ, देखो, ठीक है, डन। आगे चले, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, ठीक है, मैं इसको इरेज कर रहा हूँ लास्ट से, आप देख लेना दोबारा। देखिएगा आप सभी लोग अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, और ये क्वेश्चन आपने देखे होंगे एकदम, ये होते हैं दोस्तों आपके कौन से क्वेश्चन, बढ़िया वाले क्वेश्चन, इस तरीके का क्वेश्चन आपके फ्रैक्शन टाइप के, और एकदम जबरदस्त फ्रैक्शन टाइप के, ठीक है। क्योंकि दोस्तों मैं आपको एक ही इसमें सेट नहीं करा रहा कि आपके दोस्तों <coughs> एक एलसीएम एलसीएम के क्वेश्चन चल रहे हैं या फिर फ्रैक्शन फ्रैक्शन के, नहीं, मैं मिक्स लाता हूँ हर बार क्वेश्चन प्रैक्टिस सेट, जिससे आपका दोस्तों ऑल ओवर तैयारी होती रहे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपके दोस्तों अगर एग्जाम में आएगा तो आप किस तरीके से कर रहे होंगे, आप जानते होंगे दोस्तों कभी भी हमारे एग्जाम में इस तरीके के क्वेश्चन आता है तो क्या करते हैं, ये आपका न्यूमरेटर होता है, ये आपका डिनोमिनेटर होता है, तो डिनोमिनेटर की दोस्तों मल्टीप्लाई करते हैं इसमें फोर वन जा फोर प्लस के वन, ठीक है ना, यह आता आपका दोस्तों कितना फाइव बाई फोर, ऐसे ही तो करते हैं। हाँ भाई, तो ये क्लियर हुआ। अब देखना जरा ध्यान से, ठीक है, फोर फाइव वन जा फाइव और फोर कितना हो गया, नाइन अपॉन में फाइव, ठीक है, यहाँ तक हुआ मेरे हिसाब से। अब देखना जो मैं कराऊंगा, ठीक है, टू बाई थ्री, ठीक है, टू प्लस ये हो जाएगा आपका, ये इसके नीचे है पूरा, ठीक है, थ्री अपॉन में ये कितना आ चुका है आपका नौ बटे पाँच। अब यहाँ पे क्या कर रहे होंगे, यहाँ का औचित्य समझना बहुत जरूरी है स्टूडेंट, ठीक है। यहाँ पे स्टूडेंट्स हम क्या करते हैं, ये जो आपके नीचे वाली टर्म इसकी मल्टीप्लाई इसमें कर देते हैं। क्यों कर देते हैं, अब आप पूछोगे सर ऐसा क्यों कर रहे हैं हम, ठीक है, हम ऐसा इसलिए कर रहे हैं स्टूडेंट्स क्योंकि आपकी जो टर्म निकल के आई थी, आई थी आपकी स्टूडेंट्स कौन सी, अगर मैं इसको बस केवल इस वाली टर्म को, तो ये तो नौ बटे पाँच बन ही गया, तो टू प्लस के थ्री अपॉन में नाइन अपॉन फाइव, ठीक है, तो हम इसकी मल्टीप्लाई इसमें कर देते हैं, ना कि दोस्तों इसकी करते हैं। अब आप कहोगे सर ऐसा क्यों कर रहे हैं, हम ऐसा इसलिए कर रहे हैं दोस्तों आपके जो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर तो आपका यही है। अब जब डिनोमिनेटर की मल्टीप्लाई दोस्तों हम क्या कर रहे होंगे, डिनोमिनेटर में नहीं कर रहे होंगे, ठीक है, इसके लिए तो ये डिनोमिनेटर है ना, इसके लिए तो डिनोमिनेटर, तो डिनोमिनेटर की मल्टीप्लाई हम डिनोमिनेटर में नहीं करेंगे, हम न्यूमरेटर में करते हैं, ठीक है, तो डिनोमिनेटर की मल्टीप्लाई न्यूमरेटर में होगी, इस वजह से बता रहा था, ठीक है, क्लियर हुआ। तो देखिएगा पाँच या पंद्रह बटे कितना आ जाएगा दोस्तों आपका नौ, तो ये आ चुका है दोस्तों आपका पंद्रह बटे नौ, ठीक है, तो इसकी जगह लिख दोगे स्टूडेंट्स आप सभी लोग पंद्रह बटे नौ। लो जी वन प्लस के, एक बार क्लियरली समझा दे रहा हूँ अच्छे तरीके से, वन प्लस के टू अपॉन में आपका टू प्लस के पंद्रह बटे नौ आ चुका है। नौ दूनी अट्ठारह और पंद्रह कितने हो गए स्टूडेंट्स आप सभी लोग मुझे बताओगे, अट्ठारह पंद्रह हो गए सर, अट्ठारह दस अट्ठाईस और पाँच तैंतीस, तो तैंतीस बटे नौ ये कंप्लीट हो गया स्टूडेंट्स आपका कितना, तैंतीस बटे नौ, ठीक है, नौ दूनी अट्ठारह और पंद्रह, ठीक है, बिल्कुल तैंतीस बटे नौ, ठीक है ना, बिल्कुल। तो ये आपका स्टूडेंट्स आ चुका है, इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ हल्का सा, तो थोड़ा सा समझाने के पर्पज से थोड़ा सा ज़्यादा लेंथी हो जाएगा क्वेश्चन, बट कोई नहीं। वन अपॉन में वन प्लस के दो बटे तैंतीस बटे नौ, कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी। तो नौ की मल्टीप्लाई फिर इसमें तो अट्ठारह बटे तैंतीस, अट्ठारह बटे तैंतीस हो जाएगा दोस्तों आपका ये वन प्लस के वन अपॉन में वन प्लस कितना अट्ठारह बटे तैंतीस, कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी मेरे हिसाब से। तो यहाँ अब तक आ गया आप, हाँ भाई समझ में आ गया यहाँ तक। अब आगे देखते हैं दोस्तों इसको हम क्या करने वाले हैं, इसमें तैंतीस से कम तैंतीस और अट्ठारह कितने हो जाएंगे, अब इसको यहाँ कर लेते हैं, ठीक है ना, हल्का सा थोड़ा सा आप समझने की पूरी कोशिश करना, मैं आपको अभी इसका एरो चिन्ह बना दूंगा कौन कौन से कौन कौन मतलब किस किस तरीके से क्वेश्चन को किया है, ठीक है। तो तैंतीस से कम तैंतीस और अट्ठारह दोस्तों आपके कितने हो जाएंगे, ये आपका दोस्तों हो गया एक और हम्म आठ तीन ग्यारह, तीन और एक चार, यानी कि इक्यावन, इक्यावन हो जाएगा दोस्तों आपका ये बटे तैंतीस, और ऊपर है दोस्तों आपका एक और यहाँ पे दोस्तों आपका प्लस, वो प्लस इसके साथ है, ठीक है ना, इस वाले के साथ है, ठीक है।
ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ तक क्लियर हुआ आप सभी को। अब देखना हल्का सा मैं इसको और कर लेता हूँ, तैंतीस की जब आप मल्टीप्लाई करो तैंतीस और एक, तो ये जाएगा दोस्तों आपका चौंतीस अपॉन में इक्यावन। ठीक है, तो यहाँ देखिएगा आप, आपका दोस्तों हो चुका है, ठीक है, चौंतीस अपॉन में इक्यावन। ठीक, कोई दिक्कत मेरे हिसाब से यहाँ पर नहीं हो रही होगी आपकी। I think मेरे को इसमें थोड़ा सा सत्रह दूनी चौंतीस और सत्रह तिया इक्यावन, ठीक है ना, तीन बटे दो, ये तो कैंसिल आउट हो गया। कहीं प्रॉब्लम हुई है क्या बाई मिस्टेक? मुझे लग रहा है क्योंकि इसमें स्पेस नहीं मिला, इस वजह से हमने कहीं प्रॉब्लम कर दी है। बस एक बार चेकआउट कर लेता हूँ। आप इस, आप सभी लोग भी इसी तरीके से इस क्वेश्चन को करेंगे, ठीक है भाई, ध्यान से समझ लेना। <coughs> थ्री सिक्स एटीन इलेवन, ये हो चुका है। यहाँ पे हमें यहाँ पे इसको थोड़ा सा कैंसिल आउट करना था, बाकी कुछ नहीं था इसमें। ठीक है, देख लिया आपने। अ, हल्का सा मैं इसको इधर कर देता हूँ, आप सभी लोगों को दिख जाए जिससे कि ये, ठीक है, देखिएगा। हेलो, ठीक है, मेरी वॉइस क्लियर आ रही है क्योंकि थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही थी इस वजह से। तो हमने इसको कैंसिल आउट किया है और कुछ नहीं किया है, ठीक है ना। इसके बाद में जो आपका स्टूडेंट्स यही है, और मैंने इसको क्या किया, थ्री सिक्स एटीन और थ्री इलेवन जा थर्टी थ्री, तो इलेवन वन जा इलेवन और सिक्स सेवनटीन, तो वन, कोई बात नहीं, इलेवन वन जा इलेवन प्लस के सिक्स अपॉन में इलेवन, तो ये हो गया दोस्तों आपका कितना, सत्रह बटे ग्यारह। ठीक है, कितना हो गया दोस्तों आपका, एक सही एक बटे वन प्लस के वन अपॉन में, ठीक है। सॉरी दोस्तों, प्रॉब्लम हो रही है बहुत ज़्यादा, इस वजह से थोड़ा सा ऐसा लग रहा होगा आपको, बार बार आवाज़ म्यूट हो रही है और ऑन हो रही है इस वजह से, ठीक है। तो ये दोस्तों आपका हो जाएगा कितना, ग्यारह बटे सत्रह, और एक सही ग्यारह बटे सत्रह दोस्तों आपका इसका आंसर था, ठीक है ना भाई। इसको मैं अलग से ही बता दूंगा आप सभी लोगों को।
ठीक, किस तरीके से किया आप सभी लोगों को क्लियर हो चुका होगा। और मैं इसको हल्का छोटा कर लेता हूँ जिससे आपको थोड़ा सा दिखने में कोई दिक्कत ना हो। ठीक है भाई, ये आपकी स्क्रीन पर है। सबसे पहले ये वाली लाइन थी आपकी, ठीक है, पहले नंबर पे, दूसरे नंबर पे आपका दोस्तों ये था, और तीसरे नंबर पे ये था, फोर्थ नंबर पे ये, फिफ्थ पे ये, सिक्स पे ये, ठीक है। <coughs> सॉरी, ये क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर कैसे करोगे, पांच एकम पांच और चार नौ, नौ बटे पांच हो गया दोस्तों आपका, पांच दिया पंद्रह, पंद्रह बटे नौ हो गया दोस्तों, पंद्रह तो वन प्लस के टू अपॉन में पंद्रह बटे नौ मेरे हिसाब से, ठीक है ना, पांच दिया पंद्रह, पंद्रह बटे नौ, ठीक है, नौ एकम नौ और पंद्रह चौबीस बटे, ये कितना दोस्तों आपका, नौ एकम नौ और पंद्रह चौबीस बटे नौ, तो नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह बटे चौबीस, एक सही, ठीक है ना, इस तरीके से चौबीस एकम चौबीस, ठीक है बिल्कुल, चौबीस एकम चौबीस और दस चौंतीस और आठ कितने हो गए दोस्तों आपके बयालीस अपॉन में चौबीस, छः सत्ते बयालीस, छः छः चौक चौबीस हो गया क्वेश्चन। ठीक है, मैं चाहता था ऐसे समझा सकता था बट आप सभी लोगों को कुछ भी क्लियर नहीं हो पाता, इसलिए इस क्वेश्चन को आप सभी लोग बनाओ 68 को, अच्छा क्वेश्चन है, ये आपके ऊपर मैंने ये आपके ऊपर छोड़ दिया। ठीक है, अगला क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है आप सभी लोगों के लिए, थोड़ा सा ज्योमेट्री के क्वेश्चन है जो मैंने इंक्लूड किए आप सभी लोगों के लिए। ठीक है भाई, तो आप सभी लोग मुझे इसको क्वेश्चन को करना है, किस तरीके से करना है सब कुछ। तो चलिए दोस्तों हम इसको एक, एक सेट के भी आप पे ले लेते हैं। वर्ग के बारे में आप सभी लोग जानते होंगे, नहीं जानते तो मैं आपको बताता हूँ। आपने रेक्टेंगल तो पढ़ा ही है ना भाई आप सभी लोगों ने, रेक्टेंगल जिसे कहते हैं दोस्तों आपका आयत, जो दोस्तों आपकी कितनी भुजाओं से मिलकर बना होता है, चार भुजा, एक दो तीन चार। पर इन चारों की दोस्तों एक प्रॉपर्टी होती है कि इसमें जो ना आपकी दोस्तों इस वाले की दोस्तों अगर लंबाई चार है ना तो इसकी भी लंबाई चार ही होगी, और इसकी दोस्तों लंबाई दो है तो इसकी भी लंबाई दो होगी। कहने का मतलब ये है दोस्तों इनकी जो आमने सामने की भुजाएं होती है ना उनकी जो लेंथ होती है वो इक्वल होती है, तो उसको कहते हैं हम आयत। और ये चीजें आप सभी लोगों ने पहले ही अपने जो आपकी दोस्तों क्लास थी पहले आपने पढ़ भी चुके होंगे। ठीक है, तो इसी की फॉर्मेट में दोस्तों आपका एक वर्ग होता है जिसको हम कहते हैं दोस्तों स्क्वायर। ठीक है ना, स्क्वायर किस तरीके का होता है दोस्तों, जिसकी सारी साइड इक्वल होती है, जिसकी सारी साइड इक्वल होती किस तरीके की दोस्तों आपकी इक्वल होती है। ठीक है, ये आपका स्क्वायर है। एंड then इसमें क्या दे रखा है स्टूडेंट्स आपका, इसमें दे रखा है स्टूडेंट्स इन्होंने क्या कि इसका एक डायगोनल ये कहलाता है, आप सभी लोगों को पता होगा विकर्ण जिसे कहते हैं हिंदी भाषा में, वो दे रखा है दोस्तों। ये इसकी जो लेंथ है वो 24 सेंटीमीटर दे रखे हैं। इसमें आपसे पूछा हुआ है कि when the diagonal of a square is 24 centimetre find its perimeter. Parameters क्या होता है, पैरामीटर्स होता है दोस्तों उसकी आउटर साइड की पूरी लेंथ, ये कंप्लीट। यहां से आप चले और इसी स्थान पर आकर रुक गए तो दोस्तों ये कहलाएगी इसके वर्ग का परिमाप, ठीक है, या दूसरी भाषा में परिधि भी कह देते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है ना। तो ये परिमाप, the perimeter of a square is क्या होता है दोस्तों आपके, अगर ये साइड ए है, ये भी साइड ए है, ये भी साइड ए है, ये भी साइड ए है। क्यों बता रहा हूं ए, क्योंकि दोस्तों ये सारी साइडें क्या होती है, इक्वल होती है, इसलिए कह रहा हूं, ठीक है। This sides are equal then called is क्या, स्क्वायर। तो ये होता है दोस्तों आपका पैरामीटर का फॉर्मूला फोर ए, ठीक है भाई, पैरामीटर का फॉर्मूला होता है फोर ए, एंड then इसका जो डायगोनल होता है वो कहलाता है दोस्तों आपका अंडर रूट टू ए, ठीक है। और ये दे रखा है इन्होंने ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर, तो ए की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी दोस्तों आपके ट्वेंटी फोर अपॉन में टू, वो भी अंडर रूट में। अच्छा क्वेश्चन है, इसी के चैप्टर में दोस्तों आपको बता दूंगा। थोड़ा सा आपके लिए दोस्तों एक नया क्वेश्चन लेने की कोशिश करी, अगर आपको समझ में आए तो एक बार थम्स अप जरूर करना कि सर हमारे समझ में आपका दोस्तों आ, कौन सा वाला क्वेश्चन, स्क्वायर वाला क्वेश्चन समझ में आया था, ठीक है ना। इस क्वेश्चन का नाम धर दे रहा हूं मैं स्टूडेंट्स, कौन सा, बीसवा, ठीक है भाई, बीसवा क्वेश्चन, ठीक है भाई। अगर आपको समझ में आएगा तो, नहीं आएगा तो मैं बताऊंगा इसके चैप्टर में ही, ठीक है। बाकी देखते हैं दोस्तों, ए is equal to चौबीस अपॉन में रूट दो आपका आ चुका है। रूट दो को दोस्तों हम लिख सकते हैं किस तरीके से, इसे हम किस तरीके से लिखें, बारह दूनी चौबीस, ठीक है, अपॉन में रूट दो, इस तरीके से आ जाएगा। तो दोस्तों <clears throat> दो को हम किस तरीके से लिख सकते हैं, बारह इंटू, ये नहीं कर सकते, हाँ भाई जो मैं आपको बता रहा था, तो रूट टू से रूट टू कटिए, एक रूट दो बचेगा, तो आपका दोस्तों आपके बारह रूट दो। आपसे क्या पूछा हुआ है, पैरामीटर, तो पैरामीटर दोस्तों आपको क्या हो जाएगा, चार इंटू बारह रूट दो, अड़तालीस रूट दो, इसका आंसर आ गया, ठीक है, क्लियर। अगला, किसी त्रिभुज के कोण इस तरीके से आपके दे रखे हैं इस रेशो में, एंड then uh, क्या दे रखा है, if the angle of a triangles are in the ratio of two ratio three ratio four, ठीक है। एक ट्रायंगल है स्टूडेंट्स और उसके जो आपके एंगल्स, सॉरी एंगल्स दे रखे हैं वो कितने दे रखे हैं, वो रेशो दे रखे हैं आपके दोस्तों कौन कौन से, अगर मैं इसको बताऊं आपका स्टूडेंट्स, अरे आजा भाई, ठीक है, कौन कौन से रेशो में दे रखे हैं आपके स्टूडेंट्स, ये दे रखा आपका जो वाला एंगल है, ये दे रखा आपका दोस्तों, इसमें मानकर चलो टू रेशो, ये थ्री रेशो, रेशो को जब दोस्तों हम आउट करते हैं मतलब बाहर आते हैं तो उसके साथ में दोस्तों आप एक कोई भी एक सर्टेन नंबर ले लेते हैं, यानी कि दोस्तों आपका ये वाला, जिसे हम क्या कहते हैं दोस्तों आपका कौन सा वेरिएबल्स, ठीक है, two x ratio three x ratio four x, ठीक है ना। The side of our triangle क्या होता है दोस्तों, the sum all, मतलब आ, क्या कहना दोस्तों, द ट्रायंगल की जो दोस्तों आपकी जितने भी आपके एंगल्स हैं, ठीक है ना, इनका जो सम होता है वो कितना होता है, यानी कि त्रिभुज के तीनों कोनों का योग, two x plus three x plus four x is equal to one eight zero degree. Clear है आपको ये दो तीन चार पाँच नौ nine x is equal to आपका दोस्तों आ गया एक सौ अस्सी, तो एक्स की वैल्यू आ गई दोस्तों आपकी यहाँ से कितनी, बीस, बीस आपकी आ गई। तो सबसे बड़े कोण और सबसे छोटे कोण का अंतर कितना है, समझ रहे हो, the difference between the greatest angle and least angle. Greatest angle दोस्तों आपका चार है, सबसे छोटा आपका दोस्तों सॉरी दो है, तो चार में से दो गए दो, तो दो एक्स कितना आ गया दोस्तों आपका चालीस डिग्री। खत्म क्वेश्चन की कहानी। समझ में आया हो तो एक बार जरूर बता देना, क्योंकि दोस्तों मैंने दो क्वेश्चन आपके लिए स्पेशल में लिए थे, ठीक है, क्योंकि दोस्तों हम आगे जो स्टार्ट करने जा रहे हैं वो अच्छे तरीके से इसी तरीके के क्वेश्चन स्टार्ट करने जा रहे हैं। बाकी दोस्तों जो मैंने आपको बताया पहले उसकी वे में चलेंगे। ये क्वेश्चन आपके लिए दोस्तों आपका एक, एक एज अ लाइक होमवर्क के तौर पे है, और इस क्वेश्चन को आपको बताना है करके सिक्सटी एट क्वेश्चन था, आपको बता चुका हूं, इसका आंसर मुझे आप बताएंगे सभी के सभी। चलिए दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में इसी तरीके से। telegram चैनल को ज्वाइन कर लो डेली की क्लासेस के लिए। बाकी दोस्तों कोई अपडेट होगी तो तुरंत आपको दोस्तों सबसे पहले प्रोवाइड कराने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे।